Hello dear students, hello dear ATPians, welcome to ATP star Kota. कैसे हैं आप सब? होपिंग that आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। लेकिन जैसे कि मैं जानता हूं आप में हज़ारों स्टूडेंट्स अभी ऐसे हैं जो अपने मार्क्स को सिग्निफिकेंटली इंक्रीज करना चाहते हैं। लेकिन अगर मैं आपसे बोलूं कि अगले 40 दिन की मेहनत में आप अपने मार्क्स 50-60 बढ़ा सकते हो, स्मार्ट तरीके से सोचना होगा, हार्ड वर्क तो करना ही पड़ेगा। देखो मैराथन का ये लास्ट पार्ट है, यानी इसको स्प्रिंट की तरह एग्रेसिव माइंडसेट से हमें खेलना होगा। लेकिन खेलना कैसे है, प्लानिंग कैसे होगी? सर देखो, एक तो प्लानिंग मैं बताने वाला हूँ उन स्टूडेंट्स को जो अभी सेल्फ स्टडी ही करने वाले हैं, राइट। दूसरा मैं आपको प्लानिंग बताने वाला हूँ उन स्टूडेंट्स के लिए जो अभी तलाश कर रहे थे एक 40 डे क्रैश कोर्स की। तो हम आपके लिए 40 डे का एक क्रैश कोर्स भी लेकर आ रहे हैं जिसका नाम RBC 3.0 है। तो उसकी हेल्प से आप अपने मार्क्स कैसे इंक्रीज कर सकते हैं वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो पहले मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इंक्रीज करोगे, बेसिक फंडा क्या है। Then I will tell you about RBC 3.0 batch, जो एक 40 डे का क्रैश कोर्स है जिसकी सारी डिटेल कैसे वो आपको हेल्प करने वाला है वो मैं आपको बताने वाला हूँ, है ना। और इसका फीस स्ट्रक्चर भी हमने काफ़ी नॉमिनल रखा है, तो आपको ये बहुत अमेजिंग बेनिफिट इसमें मिलने वाला है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ यार, मार्क्स इंक्रीज करने का सबसे बड़ा फंडा क्या होता है। यार वो होता है प्रॉब्लम सॉल्विंग। देखिए सिलेबस कंप्लीशन जो है वो हमने ऑलमोस्ट जितना करना था कर लिया। अब आप भी जानते हो कि सवाल हमसे उसी के बनेंगे एग्जाम में, क्योंकि एग्जाम में यार डर भी लगता है, तो वही क्वेश्चन हमसे हो पाएंगे, उन्हीं चैप्टर से क्वेश्चन हो पाएंगे जो आपके स्ट्रांग होंगे। जो आपके वीक है या एवरेज है उनसे क्वेश्चन करना डिफिकल्ट रहेगा। यानी हमें अपनी स्ट्रेंथ पे फोकस करना है, राइट। तो अब हमें रिवीजन करना है, प्रॉब्लम सॉल्विंग करनी है, मॉक टेस्ट देने, यानी तीन पार्ट हमारा सबसे इंपॉर्टेंट है। एक है रिवीजन, एक है प्रॉब्लम सॉल्विंग, एक है मॉक टेस्ट। यानी ओवरऑल हमें फोकस करना है RPM। Revision किया, क्वेश्चंस किए। अब कौन से क्वेश्चंस? तो देखो रिवीजन के लिए जो आपके क्लास नोट्स हैं वो तो आपको हेल्प करते ही हैं, है ना। उनकी हेल्प लेके आप प्रॉब्लम सॉल्विंग करें। प्रॉब्लम सॉल्विंग में आप सभी जानते हैं chapter wise previous year question सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं और सॉल्यूशन से बच के रहिए, क्योंकि अगर सॉल्यूशन देख देख के आपने क्वेश्चंस को निपटाया तो आपका ब्रेन डेवलप नहीं होगा। ज़्यादातर स्टूडेंट यही ब्लंडर करते हैं, क्वेश्चन करने को कर रहे होते हैं, मार्क्स कभी नहीं बढ़ते। अगली चीज़ मॉक टेस्ट। मॉक टेस्ट को एनालाइज करें। मैंने वीडियो भी बना रखा है कि how to analyse mock test, उस वीडियो को देखिए, उसमें आपको पता लग जाएगा कि भाई मॉक टेस्ट एनालाइज करके किस तरीके से आपको पता लगेगा कि यार बहुत सारा मिस्टेक्स जो है ना वो आप अवॉइड कर सकते थे, बहुत सारी सिली मिस्टेक आप अवॉइड कर सकते थे। सिली मिस्टेक्स को अवॉइड करके ही, कैलकुलेशन मिस्टेक्स को अवॉइड करके ही 20-30 मार्क्स तक भी हम इंक्रीज कर सकते हैं। तो अगर हम प्रॉपर रिवीजन करें, प्रॉपर प्रैक्टिस करें, प्रॉपर मॉक टेस्ट दें, सारी चीज़ें अगर सही से हो जाएं तो हमारे मार्क्स इंक्रीज हो सकते हैं। अगर हमें सही, इसके साथ अगर हमें सही एम स्क्वायर मिल जाए तो मज़ा ही क्या। ये एम स्क्वायर क्या है यार? ये जो एम स्क्वायर का कंसेप्ट है ये ATP star Kota team India में सबसे पहले लेकर आई है, जिसका नाम मतलब है Mentorship as well as monitoring. आपको उसमें मेंटरशिप मिलती है आपकी परफॉर्मेंस को मॉनिटर करने के बाद, यानी पहले आपकी परफॉर्मेंस को मॉनिटर किया जाता है, तो अगर मेंटर आपको गाइड कर दे कि यार कहाँ आप इंप्रूव करो तो आपकी परफॉर्मेंस में चार चाँद लग सकते हैं। अब यहीं पे रोल आने वाला है RBC 3.0 बैच का। तो ये आपको कैसे हेल्प करेगा मैं जल्दी से आपको बता देता हूँ। देखिए Guys, ये एक 40 डे क्रैश कोर्स है। 40 डे क्रैश कोर्स में आपको क्या कराया जाएगा, आपको पूरा सिलेबस का रिवीजन कराया जाएगा, प्लस प्रॉब्लम सॉल्विंग आपको कराई जाएगी। मेन फोकस जो होगा वो प्रॉब्लम सॉल्विंग पे होगा, रिवीजन तो ऑब्वियसली कराई जाएगी। उसके अलावा आपको इसके अंदर क्या-क्या मिलने वाला है वो सारी चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आपको 4 क्लासेस पर डे मिलने वाली हैं। इसमें आपको कोटा के क्लासरूम लेक्चर्स मिलने वाले हैं, शेड्यूल्ड लेक्चर्स आपको मिलेंगे, यानी आपको एक गिवन टाइम पे लेक्चर्स मिलेंगे। उसके बाद आप कभी भी अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से उन लेक्चर्स को देख सकते हैं। उसके अलावा आपको CPP and DPP मिलेंगी। CPP stands for classroom practice problems, जिसमें मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस का मटेरियल आपको मिलने वाला है, जिसमें से काफ़ी क्वेश्चंस मान लीजिए सिमिलर क्वेश्चंस एग्जाम में आने वाले हैं, तो आपको ये प्रैक्टिस करोगे इनफ रहेगी along with the PYQ। Test series के लिए आपको ATP ऑनलाइन टेस्ट सीरीज, जो काफ़ी रेनाउंड टेस्ट सीरीज है across the nation, ATP online test series का एक्सेस आपको मिलेगा, तो टेस्ट भी आपको सफिशिएंट मिलेंगे जिनको आप दे सकते हैं। चैप्टर वाइज टेस्ट ऑब्वियसली आपको साथ में मिलते रहेंगे। तो ये सारी फैसिलिटी आपको इसमें मिलने वाली है। उसके अलावा मैं आपको बता देता हूँ, पूरा syllabus revision and problem solving होने वाली है। एम स्क्वायर आपको इसके अंदर मिलने वाला है, यानी आपको मेंटरशिप मिलेगी, आपको परफॉर्मेंस को मॉनिटर किया जाएगा, उसके बेसिस पे आपको गाइड किया जाएगा कि आपको कैसे इंप्रूव करना है। एम स्क्वायर कैसे एग्जैक्टली वर्क करता है, इससे रिलेटेड वीडियो भी मैंने already ATP star JEE channel पे बना रखा है। उसके अलावा डाउट सॉल्विंग फैसिलिटी भी आपको मिलेगी, ये जो पूरा महीना है इस प्रोसेस के दौरान आपको मिलेगी। ये जो कोर्स है इसकी वैलिडिटी जो है वो लास्ट अटेम्प्ट तक रहेगी, राइट। लेकिन जो ये एम स्क्वायर और डाउट सॉल्विंग फैसिलिटी है ये आपको फर्स्ट अटेम्प्ट तक मिलेगी। Okay guys, now the point is कि भाई यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर RBC 3.0 है इसका क्लासेस कब से स्टार्ट हो रही है और इसका फीस स्ट्रक्चर क्या है बता देता हूँ आपको। थर्ड ऑफ मार्च से क्लासेस स्टार्ट हो रही है, थर्ड ऑफ मार्च से क्लासेस स्टार्ट हो जाएँगी। फर्स्ट मार्च को ठीक सात बजे एनरोलमेंट स्टार्ट होंगे। फर्स्ट मार्च को सात बजे याद रखिएगा एनरोलमेंट स्टार्ट होंगे। जो पहले पचास बच्चे इसमें एनरोल करेंगे उनको स्पेशल फी बेनिफिट मिलने वाला है। तो डिस्क्रिप्शन में एक google form दिया है, उस फॉर्म को अभी के अभी जरूर फिल कर देना, इस वीडियो के बाद फिल कर देना, ठीक है ना। तो now the point is first March and third March मैंने आपको बता दिया। फीस स्ट्रक्चर हमने इसका काफी नॉमिनल रखा है, काफी इकोनॉमिकल रखा है स्टूडेंट्स के लिए, considering the facility which we provide. The fee structure is this.
for star batch. जो पहले 50 स्टूडेंट्स हैं उनके लिए फी स्ट्रक्चर रहेगा six triple nine for the star batch, और इसी में जो स्टैंडर्ड है the fee would be only three triple nine. Depending on your requirement, अगर आपको फी का प्रॉब्लम है देन गो फॉर स्टैंडर्ड। अगर फी का कोई आपको ऐसा इशू नहीं है तो I recommend कि आपको स्टार पे ही जाना चाहिए, क्योंकि स्टार के अंदर आपको एडिशनल क्या मिलने वाला है, तो स्टार के अंदर आपको डाउट काउंटर की फैसिलिटी मिलेगी, क्योंकि इस समय पे डाउट्स तो आते ही हैं और डाउट रेजोल्यूशन प्रॉपर होना बहुत ज़रूरी है। तो डाउट काउंटर की फैसिलिटी नॉर्मली आपको मॉर्निंग 10 बजे से लेके इवनिंग 5 बजे तक फैसिलिटी मिलती है, जिसमें ATP STAR की एक्सपर्ट फैकल्टीज आपको डाउट बताती हैं। तो ये फैसिलिटी आपको मिलेगी पहले अटेम्प्ट तक। उसके बाद आपको एम स्क्वायर की फैसिलिटी मिलेगी, यानी आपको बैच मैनेजर आपकी परफॉर्मेंस को एनालाइज करेंगे और उसके बेसिस पे आपको पढ़ाया जाएगा, राइट। तो गाइस जैसे कि आप समझ चुके हैं कि RBC 3.0 batch start हो रहा है जल्द ही, and go for it and it would be game changing for you. याद रखिएगा फर्स्ट ऑफ मार्च 7 PM।